तीखी तीखी मसालेदार mirchi Ka Achar तो आपने बहुत खाया होगा। आज चलिए बनाते हैं बिना मसालों का mirchi Ka Achar जो बहुत ही testi बनता है। यकीन मानिए इसे एक बार बनाकर खाएंगे, बार बार banana चाहेंगे, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छा सा सौंधापन रहता है और ये testi बहुत ही ज्यादा लगती है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं ये लाजवाब सी बिना मसाले की mirchi Ka Achar. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये testi testi mirchi Ka Achar बनाने के लिए हमें चाहिए गोल मटोल सी बड़ी बड़ी सी mirchi. आपको जितनी बड़ी वाली मिल जाए उतनी बड़ी वाली लेकर के आइए। मुझे तो यही मिली थी तो मैं यही लेकर के आई। mirchi को धुल लेना है, इसका पानी पूरी तरीके से सुखा लेना है और पानी जब पूरी तरीके से सूख जाए तो इस तरीके से mirchi में कट लगाना है, यानी कि mirchi को ऐसे बीच से फाड़ देना है। पूरी तरीके से अलग नहीं करना है, बस ऐसे चीरा लगाना है ताकि हम इसमें स्टफिंग डाल सकें। mirchi Ka Achar आपको जितना ज्यादा पसंद हो, जितना ज्यादा इसे banana चाहते हैं उतनी mirchi लेकर इस तरीके से फाड़ लेना है। और अब हम स्टफिंग तैयार करेंगे। तो स्टफिंग तैयार करने के लिए हमने लिया है आधी कटोरी सफेद तिल, आधी कटोरी मूंगफली, आधी कटोरी बेसन। अब इन सारी चीजों को हमें रोस्ट कर लेना है। तो एकदम धीमी आंच पर सबसे पहले हमें सफेद तिल भूनना है। गैस के फ्लेम को लो रखेंगे, लो फ्लेम पर इसे भूनेंगे तो इसमें अच्छा सा सोंधापन आएगा। तो इस बात का ध्यान रखें, हाई फ्लेम पर नहीं, इसे लो फ्लेम पर भूनकर तैयार करें। सफेद तिल भुन जाए तो इसे निकाल लेंगे और अब हम मूंगफली भूनेंगे। मूंगफली को भी एकदम लो फ्लेम पर भूने ताकि इसमें भी अच्छा सा सोंधापन आए और ये mirchi सोंधी-सोंधी सी बने। मूंगफली से और सफेद तिल से इसमें बहुत ही अच्छा सा सोंधापन आता है और उतना ही सोंधापन बेसन भी बढ़ाता है। मूंगफली को भी इस तरीके से भून लेंगे, इसे भी एक कटोरी में निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। जब मूंगफली ठंडी हो जाए तब इसका छिलका निकाल देंगे। तो अभी गैस को कर दे बंद क्योंकि कढ़ाई बहुत ही ज्यादा गर्म है और बेसन डालने के बाद इसे फटाफट से चलाते हुए भून लेना है। बस हल्का सा सुनहरा करना है, इसमें भी अच्छा सा सोंधापन आना चाहिए। थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा तो इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इस तरीके से बेसन को भून लेंगे बिना तेल के, एकदम लो फ्लेम पर। बेसन को भी कटोरी में निकाल लेते हैं। सारी चीजों को ठंडा कर लेंगे, मूंगफली का छिलका हटा देंगे और इसे मिक्सी के जार में डालेंगे। साथ ही सफेद तिल डालेंगे। ये भुनी हुई सफेद तिल और भुनी हुई मूंगफली साथ में ही पीस लेंगे। जब ये अच्छे से पिस जाए इसे एक बाउल में निकालें और भुना हुआ बेसन डालें। दो चम्मच के करीब सरसों का तेल डालें, आधा नींबू का जूस जो इसके टेस्ट को बढ़ाता है और नमक स्वादानुसार डालना है। बस इन सारी चीजों को अच्छे से मिला लेना है। अच्छे से कलर के लिए हल्दी डालेंगे, आप इसे बिना हल्दी डाले भी बना सकते हैं। हल्दी को भी अच्छे से मिला लेंगे। नमक आप टेस्ट कर सकते हैं ताकि कम ना लगे।
इसमें हमें कोई भी मसाला नहीं डालना है, बिना मसालों का ये अचार बहुत ही testi बनता है। तो आप mirchi को इस तरीके से फैलाकर इसमें स्टफिंग डालें, भर भर के डालें ताकि एक एक mirchi का टेस्ट एकदम लाजवाब सा लगे। तो इस तरीके से सारी mirchi को भरकर तैयार कर लेना है। जब सारी mirchi एक साथ भर लेंगे तब इसे हम तवे पर फ्राई करेंगे। तो तवे पर डालना है दो चम्मच के करीब सरसों का तेल। तेल गरम हो जाए तो इसमें mirchi डाल देंगे। गैस के फ्लेम को लो रखेंगे। बीच में आप मीडियम कर सकते हैं लेकिन हाई नहीं, नहीं तो ये जल भुन जाएगी और फिर अच्छा सा टेस्ट नहीं आएगा। तो इसे लो और मीडियम फ्लेम पर ढक कर दो मिनट तक सॉफ्ट होने तक पका लेना है। जब ये mirchi एक तरफ अच्छी सी सुनहरी हो जाए तो इसे इस तरीके से अलट पलट दे ताकि ये अच्छे से चारों तरफ सुनहरी सी हो जाए। ये tava fry mirchi एक बार इस तरीके से बना करके देखिएगा, एक साथ आप दो तीन mirchi तो खा ही जाएंगे। बहुत ही लाजवाब लगती है, बहुत ही अच्छा सा सोंधापन रहता है। अगर आपको mirchi Ka Achar खाना पसंद है तब तो आप इसे बिल्कुल भी मिस मत करिएगा, क्योंकि इतना अच्छा सोंधापन, इतना अच्छा टेस्ट है इसमें कि आप इसे हमेशा banana pasand karenge। ये mirchi पकने में बस दो से तीन मिनट का टाइम लगता है। इसे अलट पलट कर इस तरीके से चलाते हुए सुनहरा होने तक पका लेना है। बहुत ज्यादा इसे गलाना नहीं है, बस हल्की सी सॉफ्ट करना है। तो आप देख सकते हैं ये लाजवाब सी सोंधी-सोंधी tava fry mirchi बन करके तैयार है। testi सी mirchi को आप फ्रिज में पंद्रह से बीस दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं और इस लाजवाब सी mirchi का मजा ले सकते हैं। बहुत ही testi लगती है, banana भी बेहद आसान है। तो इसे फटाफट से बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये लाजवाब सी बिना मसालों की mirchi Ka Achar कितना ज्यादा पसंद आया। अगर आपको ये tava fry mirchi Ka Achar पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं ऐसी ही testi testi लाजवाब एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।